कानपुर देहाद पहुचे अखलेश यादव ने दावा किया कि 2024 की लोग सबाचुनाव में इंदिया गड़बंदन की सरकार बनने जा रही है और यूपी में बीजेपी को 80 में से 80 सीते हार मिले किया आपको बता दे अखलेश यादव ने भी कहा जब कोई रास्ता बीजेपी को नहीं दिख रहा तो वो बेवजे अफ़ा उड़ा रहे हैं और गड़बंदन की सीटों के बटवारे को लेकर विवाद है लेकिन जब साथ आने की बात हो तो सीटों का भी मसला कोई बड़ा नहीं हैं उन्होंने जेपी एन आई सी घटना का हवाला देते वे कहा है कि जब से बीजेपी की सरकार बनी है संविधान और लोगतन पूरी तरीके से खत्म हो चुका है अकलेश ने सवाल पूछा लोगना जेपरकास ची की प्रतिमा को इस तरह से डखना पिंशर लगाना गेट प आज बेंगाई चरम सीमा पर पर बुरुजडारी चरम सीमा पर और अण्याईवी चरम सीमा पर तो मैं नहीं समझता हूं कि कहीं किसी तरह का सीट कर को सबाल होगा गडवनदन जीतेगा जनता बीजेपी को 80 सीटें हानाने जा रही है